हेई तो हलो दोस्तों कैसा है आप सभी लोग फिर से मैं आगे हो यूटीब पर एक फ्रेश वीडियो लेकर गाइस तो आज की वीडियो का टॉपिक बहुत इंट्रेसिंग होने वाला है क्योंकि आज मैं कंपेर करने वाला है कॉर्णिंग गोरिला ग्लास 3 को कॉर्णिंग गो कॉर्णिंग गलास 3 के साथ कॉर्णिंग गोरिला ग्लास दिया जाते है थी तो दिया जाता हैають आज़ा यह इता है तो यह बहुत यह सिर्फ ने अभी तक दिखाई दिया है मुझे और इसके बात कॉनिंग गॉला सब्सक्राइब दिखा रहे हैं वह मुझे अभी तक पता है और फोर या थ्री तो जारत तक मुबाइलों में है कंपेर बहुत कुछ से आरत तक मुबाइलों में कॉर्णिंग गोईला ग्लास थ्री और फोर दिया जाता है उसके बात वैसे भी हम अपने डेली लाइफ में अब चल्फ करते हैं आपने अपने मुबाइल को हाथ से गिरा और कुछ नहीं हुआ डिस्प्ले में मतलब कुछ भी त्रूट हम ही उसके बाद गाइस देखा जाए तो जिसका आपके और एक दोस्ट तो ज्यादा कुछ मतलब थोड़ा मतलब साइट के ऊपर बाट में थोड़ा चीर गया सपोस्ट और स्क्रैश देखा जाए जैसे स्क्रैश हम देख रहें तो ज्यादा है और कंपेर तो कॉर्णिंग गोई ग्लास 3 कुछ भी नहीं है एक तम कुछ भी नहीं है तो इन दोनों का मतलब एक fact घॉल नहीं होता है और जो कॉर्णिंग गोई ग्लास 5 में स्क्रैश रेसिर्स यह है कि Scratch उसमें मिलता है, मतलब Scratch उसमें रहता है, यही तो उसका difference है, जो इसको Corning Gorilla Glass 3 से अलग बना रहा है Guys, तो Corning Gorilla Glass की हिस्ट्री में अगर आते हैं, तो 2007 में Apple नगना पहला मोईल लॉंच किया था, जिसमें Corning Gorilla Glass 1 था Corning Gorilla Glass 1 बहुत ही थिक, मतलब मोटा था, और उसका मतलब ज्यादा Tense, मतलब Strength नहीं था, जो मतलब Power जो बोलते हैं गिर जाने से तूटेगा, हाँ तो तूटेगा वो ठीक है तूटेगा, हाँ, Scratch उतना भी नहीं होगा, ठीक है, Corning Gorilla Glass 1 में यह ऐसा था, मतलब ज्यादा भी कुछ नहीं होगा, पर होगा, ठीक है, Corning Gorilla Glass 2 जब आया, 2 जब आया, 8 य 9 वैसे कभी, 8 9 के बीच में, 8 9 के बीच में, यह 10 भी हो सकता है, जब 8 9 10 में आया Corning Gorilla Glass 3, इन 3 यह साल के बीच में, जब यह Corning Gorilla Glass आया, तो तब क्या देखा गया, इसका मतलब thickness कम करके, slim, मतलब thin बना दिया गया था, slick जिसको बोलते है, मतलब इसको पतला बना दिया गया था, जिसको हम easily, मतलब जब पहले Apple का जब था ना, पहले 7 में, जो Corning Gorilla Glass 1 था, वो 2 में मोटा था, 2 में पतला हो गया, मतलब थोरा पतला हो गया, जिससे वो मतलब comfortably आप यूज कर सकते है, जो comfortably आप यूज कर पा रहे है, उसके बाद 3, और specifications रोना की सेम है, कुछ में अलग नहीं, except the thickness, thin, thin हो गया, उसके बाद guys, Corning Gorilla Glass 3 में guys, अगर आप देखे, तो Corning Gorilla Glass 3 एकदम, मतलब scratch रहे हैं, scratch रहे हैं, scratch रहे हैं, scratch रहे हैं, मतलब 99.9% फियूर नहीं कह सकता, 90% फियूर कह सकता हो कि हाँ, scratch नहीं आएगा, उसके बाद कि इस Corning Gorilla Glass 4 देखे गाए, 3 तक हुआ, 3 तक कंपनी नहीं सोचा चलो scratch भी नहीं देगे, और मतलब ज्यादा मजबूत नहीं सब का मांग है यह कि सब बोलें कि अरे उसको मूटा बनाव, जिससे वो मतलब कॉर्णी गोलियूर उसको मूटा मत बनाव, उसका strength और ज्यादा बढ़ा दो, जिससे वो गिरेगा, तो भी उसका कोई भी हानी नहीं पहुचेगा, यह था Corning Gorilla Glass 4, 5 में सेम रहता हुआ, और 6 में क्या हुआ? यह पता नहीं, क्योंकि 6 में अभी भी आया नहीं है, जिस लेए 6 में अभी भी आया है, यह अपने मुबाइल को एकदम सही बना सकते है, वह रहा है सैपाय क्रिस्टल से अबर आफ आफ अपने मोबाइल को मतलब मोबाइल का दिस्प्ले देखे गर्स बाला है मैं आपको कहा था से फायर क्रिस्टल जैसा कि आप देख सकते हैं यह घरी है टाइटन का इसका कोस्ट है इसमें सफायर क्रिस्टल दिया गया है जिससे मतलब यह कीरेगा जिए इसे सपायर क्रिस्टल में पती हुआए О देखने आफ एसे वा पीव है था स्पर यह चरे वीजिए कोस्ट ब् pandapa ऑई बश्इन है कुछ भी नहीं सवगा मौबाइल बना ने गाल कि 22нет आइफोन नहीं बनता है सैफाय क्रिस्टल से तो इसलिए इसका कॉस्ट ज्यादा पर जाते सैफाय क्रिस्टल का इसलिए आप देखते भी रोलेक्स हुए फॉसील हो ज्यादा ओमेगा का एक वाच है क्यों भाई उसमें कुछ तो खास होगा हाँ उसका सैफाय क्रिस्टल मना रहता है उसका डिस्प्ले कभी में मतलब बहुत ही मतलब हाइली लॉंग लास्टिंग होता है यह और देखा जाए तो आजके वीडियो में इतना तो कि फिलाल के लिए इतना तो कि अगर आपको यह अ झाल